Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्थी Teleprime की इस वीडियो सिरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Trial Balance क्या है और उससे हमें क्या-क्या जानकारी प्राप्त होती है इसके पहले हमने आपको Opening Balance डालते हुए एक नई कमपनी बनाना और उसके बाद उस कमपनी में कुछ Transactions record करने के लिए दिये थे इन दोनों वीडियोस के आधार पर ही हम इस वीडियो में Trial Balance के बारे में और इसके बाद की दो वीडियोस में बहुत ही महत्वपून Reports के बारे में बताएंगे जिस तरह परिक्षा के बाद Result का महत्व होता है उसी तरह व्यवसाई में भी इन Reports का महत्व है यदि आप सफल व्यवसाई या Accounting बनना चाहते हैं तो इन सभी वीडियोस को ज़रूर देखें इसके पहले हमने आपको हमारी वीडियो नंबर एट में बताया था कि Manual Accounting में लेजर पोस्टिंग के बाद Trial Balance तयार किया जाता है जबकि Tally हमें खुद ही Trial Balance बना कर दे देता है आज हम आपको Tally के द्वारा बनाई जाने वाली Trial Balance की जानकारी दे रहे हैं पर आगे बढ़ने से पहले एक बार Trial Balance की परिभाशा फिर से देख लेते हैं Trial Balance सभी Accounts यानि लेजर से ग्याद किये गए डेविट और क्रेडिट पक्षों के योग के पश्चात निकाले गए अंतर की एक सूची है सरहल शब्दों में कह सकते हैं कि Trial Balance में आप सभी Accounts यानि लेजर के Closing Balances एक साथ देख सकते हैं यहां एक सवाल उठता है कि इसकी उप्योगिता क्या है इसके मुखिता दो उप्योग हैं पहला इसकी साहता से आपको अपनी कंपनी के सभी लेजर्स की Summary एक जगह पर प्राप्त हो जाती है जिसका अधिन करके आप कंपनी की स्थिती ग्याद कर सकते हैं और दूसरा इसी के आधार पर कंपनी का Profit and Loss Account तयार किया जाता है यह हम आपको बाद वाली वीडियो में बताएंगे Trial Balance को अच्छे से समझनी के लिए पहले हम कुछ तयारी कर लेते हैं जैसे कि कुछ Lajers को खोल कर उनका Opening Balance उन Lajers को लेकर जो Transactions हुए हैं उनका Lajer के Debit और Credit Amount पर क्या प्रभाव पड़ा है यानि उनके Current Total Debit और Current Total Credit Amount क्या है और उनका Closing Balance ये सब ही एक जगर पर लिख लेते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं Lajer देखने के लिए D प्रेस करेंगे अब A प्रेस करेंगे अब L प्रेस करेंगे यहां से Lajer का नाम सेलेक करें हम सबसे पहले Cash सिलेक कर रहे हैं देखिए Cash का Lajer आ रहा है हम F2 प्रेस करके 1 अप्रेल 2020 से 31 मार्च 2021 तक का Period यानि पुरा Financial Year सिलेक कर रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं इसका Opening Balance 6,800 Current Total Debit Amount 4,16,500 Current Total Credit Amount 3,57,673 और Closing Balance 65,627 है हमने यह सभी चार्ट में लिख लिया है इसे तरह हमने दो और लेजर्स की डिटेल्स भी यहां पर लिख ली है यहां हमने बीच में एक कॉलम खाली रखा है इसमें Net Transaction Amount लिख लेते हैं Net Transaction Amount से तातपर्य है कि लेजर में जो भी Total Amount Debit और Credit हुआ है यह उन दोनों का Difference होता है जैसे कि यहां Cash के लेजर में Current Total Debit Amount 4,16,500 और Current Total Credit Amount 3,57,673 है और इन दोनों का Difference 58,827 है यह इसका Net Transaction Amount कहलाएगा चलिए आप Trial Balance देख लेते हैं उसके लिए दो तरीके हैं पहला Reports Heading के अंतरगर Display More Reports पर जाएं और यहां से Trial Balance को सेलेक करें दूसरा तरीका है Go To पर जाएं देखिए यहां भी Trial Balance दिखाई पड़ रहा है इसका उपयोग खास तोर पे हम तब करते हैं जब हम Tally में कोई दूसरा काम कर रहे हैं और उसी बीच हमें Trial Balance देखना है तो उस काम को बंद किये बिना ही आप यहां से Trial Balance देख सकते हैं हम Escape की प्रेस करके वापस चलते हैं अब हम Gateway of Tally पर हैं Display More Reports के लिए D-Press करें फिर यहां Trial Balance के लिए D-Press करें इसमें Right Side में Period लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है By Default यहां वर्ष के प्रारंब होने की तारीख से जिस तारीख में आपने Company में आखिरी Transaction Record किया होता है वो तारीख आती है F2 Key Press करके आप अपनी जरूरत के अनुसार Period बदल सकते हैं ध्यान रखें आप जब भी कोई Report देखें सबसे पहले उसका Period जरूर चेक कर लें Particulars में सभी मुख्य Groups के नाम आ रहे हैं और Right Side में उन सभी Groups के Debit या Credit जो भी Closing Balances हैं वो दिखाई पढ़ रहे हैं इस Report को Detail में देखने के लिए Altar और F5 Keys प्रेस करें यह Detailed Report आ रही है पर इस Report में हमें सभी Groups के अंतरगत बने Ledgers नहीं दिखाई दे रहे हैं जैसे कि Sundry Creditors, Loan & Advances, Sundry Dators, Cash in Hand और Bank Accounts यदि आप इनकी Details भी देखना चाहते हैं तो उन Groups के नाम पर जाकर Shift और Enter Press करें देखिए ऐसा करते ही हमारे सब Groups के अंदर जो भी Ledgers बने हुए थे उनके नाम और Closing Balance दिखाई देने लगे हैं Trial Balance का एक बड़ा फाइदा ये भी है कि हमें एक ये इस्थान पर एक साथ ये भी मालूम पढ़ जाता है कि हमें किस सप्लायर को कितना देना है और किस कस्टमर से कितना लेना है यहां पर एक बात ध्यान रखें जिन लेजर्स का बैलेंस जीरो होता है उनके नाम Trial Balance में दिखाई नहीं पढ़ते हैं क्योंकि नाम से ही सप्ष्ट है Trial Balance जब बैलेंस है नहीं है तो यहां पर नाम क्यों दिखाई देगा बला चलिए आगे बढ़ते हैं और एक और खास बात समझ लेते हैं जैसे कि हमने आपको बताया था कि Trial Balance में लेजर्स के जो क्लोजिंग बैलेंस होते हैं वो दिखाई पड़ते हैं और ये बात हमने जो तीन लेजर्स की समरी तयार की है उसके क्लोजिंग बैलेंस को देखकर आप समझ सकते हैं इससे आपको सपष्ट हो ही गया होगा कि Trial Balance सभी लेजर्स के क्लोजिंग बैलेंस की एक समरी है यहां हम आपको Manual Accounting में हमने जो Trial Balance बना कर बताया था वो भी दिखा देते हैं देखिए दोनों में प्रेजेंटिशन का थोड़ा फर्क है बाकि सब एक जिसा है अब यदे आ आप बगेर ग्रुप्स के सिर्फ सभी लेजर्स देखना चाहते हैं तो F5 की प्रेस करें यह देखिए ऐसा करते ही हमारी वो सभी लेजर्स जिनने क्लोजिंग बैलेंस है दिखाई पड़ रहे हैं फिर से पहले वाली इस्तिति में आने के लिए एक बाद फिर F5 की प्रेस क करें इसके बारे में हम डिटेल में आपको लेजर रिपोर्ट में पहले ही बता चुके हैं हम स्केप की प्रेस करके वापस ट्राइल बैलेंस पर चलते हैं चलिए अब पात करते हैं टैली की टैली हमें ट्राइल बैलेंस में सिर्फ क्लोजिंग बैलेंस देखने की ही सुवि पर चलते हैं, यहां एक एक उप्शन के नाम को ध्यान से पढ़ें, शो ओपनिंग बैलेंस को यस करें, इससे हमें वो ओपनिंग बैलेंस दिखाई पढ़ेंगे, जो हमने कमपनी में लेजर्स बनाते समय डाले थे, इसके बाद शो ट्रंजेक्शन से तात परे ये है कि हमने जो ट्रंजेक्शन्स रिकॉर्ड किये हैं, उनका जो भी टोटल डेबिट और क्रेडिट अमाउंट है वो दिखाई पढ़े, हम इसे यस कर रहे हैं, ने ट्रंजेक्शन्स ओनली अभी नो है, इसे हम नो ही रहने दे रहे हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं, यहां टाइप ग्रूपवाईज ही रहने दें, और Format of Report में Detailed ही रहने दें, अब Expand all levels in Detailed Format को Yes कर दें, इससे हमें सभी इस तर तक की रिपोर्ट डीटेल में प्राप्त होगी, खेंस थे और इस फिंडों को Accept कर लेते हैं, यह दिखे, पहले यहां सभी लेजर्स के सिर्फ Closing balance ही आ रहे और अब यहां opening balance, जो transactions हुए हैं, उनके debit और credit amount और अंत में सभी के closing balance भी रिखाई पड़ रहे हैं, यहां पर हम आपको याद इला दें कि यह वही opening balance हैं, जो हमने लेजर बनाते समय डाले थे, और इसी तरह हमने उस company में जो transactions record किये थे, उनी के debit और credit amount हैं, यह देखिये, हमन जो तीन लेजर की समरी बनाई थी, यह उसी तरह की सभी लेजर की समरी है, इस तरह आप trial balance की साहता से एक ही जगर पर सभी लेजर की समरी प्राप्त करके, उनका अध्यन करके, अपनी company की स्थिती को अच्छे से समझ सकते हैं, अब यदि आप transactions के अलग-अलग debit और credit amount की जगर सिर्फ net transaction amount देखना चाहते हैं, तो F12 प्रेस करके, net transactions only को yes करके, इस window को accept कर लें, देखें, यह transactions के debit और credit amount की जगर सिर्फ net transactions amount है दिखाई पड़ रहा है, चलिए इसको भी हमने जो तीन लेजर की समरी बनाई थी, उससे मिला लेते हैं, configuration में किस option का क्या प्रभाव पड़ता है, इसे अच्छे से समझनी के लिए आप e-cake option को yes और no करके, और जिन options में सब options हैं, उनमें से भी हर option को select करके ज़रूर try करें, तभी आप उनके सही उप्योग समझ पाएंगे, इस वीडियो के नीचे description में हमें एक PDF दे रहे हैं, यदि आपने इस वीडियो के पहले वाली दो वीडियो के आधार पर company बना कर उसमें काम किया हो, तो आप तैली में अपने trial balance को open करके, हमारे दिये गए trial balance के PDF से मिला लें, ऐसा करने से यदि आपने ledgers या उनके groups बनाने में कोई भूल की होगी, तो आपको पता चल जाएगा और आप उसे ठीक कर सकेंगे, इस वीडियो में हमने आपको trial balance के बारे में जानकारी दी, इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि profit and loss account क्या है और trial balance के आधार पर उसे कैसे बनाते हैं,